हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं Anuj Gupta. आज हम डिकोड करेंगे निफ्टी की ऑप्शन चेन को। तो अगर आप निफ्टी की ऑप्शन चेन जो कि मंथली एक्सपायरी की है, अगर आप उसको देखेंगे तो यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट लेवल निकल के आ रहे हैं। अगर आप देखेंगे तो 18,000 की जो कॉल ऑप्शन है, यहाँ पर करीबन सवा लाख के आसपास के वॉल्यूम्स एडअप हुए हैं। वहीं अगर आप देखेंगे तो जो यहाँ पर ओ आई है वो भी यहाँ पे काफ़ी अच्छा बिल्डअप होता हुआ दिखाई दिया है। करीबन पाँच हज़ार के आसपास के कॉन्ट्रैक्ट्स यहाँ पर ऐड हुए हैं और करीबन seventy four thousand eight hundred के आसपास का जो ओ आई है वो यहाँ पर बिल्डअप होता हुआ दिखाई दिया है। तो एक तरीके से अठारह हज़ार का जो लेवल है वो एक रेजिस्टेंस के तौर पर यहाँ पे काम कर सकता है। वहीं अगर हम सपोर्ट की बात करें तो अगर आप सत्रह पाँच सौ की पुट ऑप्शन में देखेंगे तो यहाँ पर भी करीबन एक लाख के आसपास के वॉल्यूम्स हैं और यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे तो करीबन पैंतालीस सौ के आसपास के जो ओ आई है वो यहाँ पर एडअप होता हुआ दिखाई दिया और बयासी हज़ार के आसपास के ओ आई बिल्डअप स्टैंड में है। तो अगर हम ऑप्शन डेटा के अकॉर्डिंग देखें तो सत्रह पाँच सौ एक सपोर्ट का काम करेगा और अठारह हज़ार का जो लेवल है वो एक रेजिस्टेंस के तौर पर यहाँ पे काम कर सकता है। वहीं अगर हम इसको रीचेक करें टेक्निकल चार्ट के थ्रू तो अभी हमने देखा कि रिसेंटली निफ्टी ने अपना एक लॉन्ग टर्म ट्रेंड लाइन यहाँ पर ब्रेक किया है और उसके ऊपर यहाँ पे ट्रेड करता हुआ दिखाई दिया है। तो जो कि ब्रेकआउट जो लेवल था वो करीबन सत्रह पाँच सौ, सत्रह छः सौ के आसपास का था। मार्केट ने उसको ब्रीच किया है और उसके ऊपर अब फाइनली ट्रेड कर रहा है। तो इट मीन्स कि जो ट्रेंड बना है वो यहाँ पे थोड़ा पॉजिटिव होता हुआ दिखाई दिया है और हमें लग रहा है कि ऑप्शंस में जब एक शॉर्ट कवरिंग आएगी तो उसके चलते अगेन एक बायसनेस पॉजिटिव रहेगा और जो प्राइस है वो जल्दी ही अठारह हज़ार के लेवल को टेस्ट कर सकता है। वहीं अगर हम बात करें एक्सपायरी की तो आज एक्सपायरी है, यहाँ पर हम थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग एक्सपेक्ट कर रहे हैं क्योंकि कहीं ना कहीं जो यहाँ पर फ्रेश बिल्डअप हुए हैं अगर आप देखेंगे पुट्स के अंदर में तो उसकी वजह से थोड़ा सा सेलिंग प्रेशर यहाँ पे आ सकता है। बट फाइनली ट्रेंड हमें लग रहा है कि ओवरऑल पॉजिटिव रहेगा। एक्सपायरी के चलते थोड़ा बहुत करेक्शन यहाँ पे देखने को मिलेगा। उसके बाद आपको अगेन एक बाउंस बैक जो है वो प्राइजेस में आता हुआ दिखाई देगा। तो हमें लग रहा है कि एक पॉजिटिव ट्रेंड निफ्टी के अंदर देखने को मिल सकता है। बायो एंड डिप्स की स्ट्रेटेजी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट जो सपोर्ट है ऑप्शंस के थ्रू भी देखें और टेक्निकल थ्रू भी देखें तो सत्रह हज़ार पाँच सौ एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा और ऊपर में अठारह हज़ार एक रेजिस्टेंस लेवल रहेगा। थैंक यू वेरी मच. आप बने रहिए, आपको ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो मिलती रहेंगी जो आपको ट्रेडिंग में हेल्प करेंगी। Thank you very much.